Hi friends, Zaika India Ka YouTube channel पर आज हम आपके साथ garam masala बनाने का बहुत ही आसान तरीका शेयर करेंगे। जी हाँ, आज हम आपको बताएंगे कि घर पर बहुत ही आसानी से garam masala और jeera powder कैसे बनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। garam masala बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है दो टेबलस्पून धनिया, एक टेबलस्पून सौंफ, दो टेबलस्पून जीरा, एक टेबलस्पून काली मिर्च, एक टेबलस्पून छोटी इलायची और एक टेबलस्पून लौंग। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे पाँच बड़ी इलायची, एक जावित्री का फूल, तीन फूल, इस साइज़ के दालचीनी के पांच टुकड़े लिए हैं हमने और पांच तेज पत्ते। और यहाँ पर हमने एक जायफल लिया है। ये जो जायफल है इसको हम तोड़कर सिर्फ आधा ऐड करेंगे। और हमने यहाँ पर लिया है सूंठ पाउडर। सूंठ पाउडर हम इसमें बाद में ऐड करेंगे। तेज पत्तों को हम इसमें तोड़कर ऐड करेंगे। इसी के साथ हमने जो एक जायफल लिया है उसे तोड़कर हम सिर्फ आधा जायफल इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पैन लिया है, इसमें हमारे सारे साबुत मसाले ऐड कर देंगे। देखिए गैस की फ्लेम को हमने यहाँ पर मीडियम रखा है और इन्हें लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इनको लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करके इन्हें रूम टेम्परेचर पर कुछ देर तक ठंडा कर लेंगे। जिसे कि आप सब जानते हैं कि garam masala हर रेसिपी की जान होता है। आप हमारे बताए तरीके से garam masala ज़रूर बनाएं और अपने एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। हमने इनको अच्छे से रोस्ट करके रूम टेम्परेचर पर कुछ देर तक ठंडा कर लिया। अब हम इनको मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इन सारे मसालों को ग्राइंड करके इनका पाउडर बना लेंगे। ये देखिए हमने यहाँ पर सारे मसालों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। सारे मसालों को ग्राइंड करने के बाद हम इसमें सूंठ पाउडर यानी कि जिंजर पाउडर ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक टेबलस्पून सूंठ पाउडर ऐड कर दिया। हमारे ग्राइंड किए हुए मसालों के साथ सूंठ पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पर तैयार है हमारा Homemade garam masala. अब इस गरम मसाले को हमने एक ड्राई और एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेना है। देखिए, एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र करके हम इसे स्टोर कर सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि हम इसे इस्तेमाल करते वक्त इसमें गीला चम्मच ना डालें। तो चलिए देख लेते हैं कि jeera powder कैसे बनाते हैं। तो हम यहाँ पर एक पैन में ऐड कर देंगे जीरा। आप यहाँ पर अपने हिसाब से जीरे की कितनी भी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। अब हम मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए दो मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जैसे कि आप सब जानते हैं कि जीरा जो होता है वो बहुत हेल्दी है। बहुत सारी रेसिपीज़ में हम jeera powder का इस्तेमाल करते हैं। इसी के साथ जब हम मसाला छाछ बनाते हैं तो उसमें भी भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड करते हैं। इसलिए हमने सोचा कि क्यों ना आज गरम मसाला पाउडर के साथ jeera powder banane ka tarika शेयर करें। ये देखिए, हमने मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए दो मिनट तक अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसे रूम टेम्परेचर पर कुछ देर तक ठंडा कर लेंगे। जीरे को रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करने के बाद हमने मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पर jeera powder भी बना लिया है। देखा आपने कैसे झटपट बहुत ही आसानी से हमने घर पर गरम मसाला और jeera powder बनाया। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप इसे अपने घर पर ट्राई कर रहे हैं तो अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करना ना भूलें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।